Hello friends, welcome to study with crazy Guru. Friends, आज हम SSC MTS हवलदार, देखिए SSC MTS हवलदार जो 2023 में जॉब नोटिफिकेशन निकला है उसका एग्जाम अप्रैल में होने वाले हैं, तो आप लोग जानते होंगे। तो उसमें जो टेस्ट सीरीज वन डिस्कस करेंगे जीके जीएस का। देखिए जीके जीएस और जनरल इंग्लिश आपके लिए महत्वपूर्ण है, तो इसका सिलेबस आपको बता देते हैं। उसके बाद जीके जीएस में क्या सिलेबस है, किस तरह आगे की रणनीति है, सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये भी आपको डिस्कस करेंगे। देखिए एक क्वेश्चन जो आज हम ला रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। आप सेंट्रल लेवल एग्जाम दिए होंगे या स्टेट लेवल एग्जाम दिए होंगे, क्वेश्चन वहां से देखने को मिले होंगे, या रिसेंटली जो भी आप एग्जाम दिए होंगे उसमें एग्जाम में देखने को मिल जाएगा ये क्वेश्चन और आगे भी पूछे जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बता दें आप लोग चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और क्लास को शेयर कर लीजिएगा, क्योंकि देखिए क्लास ये है टेस्ट सीरीज वन है। इसी तरह आपका जनरल इंग्लिश का भी आएगा, मैथ एप्टीट्यूड का भी आएगा और किसका आएगा आपका ए, मतलब रीजनिंग का भी आएगा। समझ गए होंगे। तो क्या करना है, क्लास को शेयर कीजिए, थोड़ा स्टूडेंट को जोड़िए तो थोड़ा पढ़ाने में भी अच्छा लगे। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बता दें, देखिए ये आपका जो सेक्शन वन है और सेक्शन टू है, बहुत सारे स्टूडेंट को यदि पता नहीं होगा तो बता दें। Section one numerical and mathematical ability और रीजनिंग एबिलिटी मतलब सेकेंड मतलब पेपर है। तो इसमें ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सिक्सटी सिक्सटी नंबर का रहेगा, मतलब एक क्वेश्चन थ्री मार्क्स का रहेगा। तो ये आपका क्वालिफाई मार्क्स है, ये आपका क्वालिफाई मार्क्स है। जो मेरिट बनेगा, मेरिट बनेगा आपका जनरल अवेयरनेस और जनरल इंग्लिश पे बनेगा। तो जनरल अवेयरनेस और जनरल इंग्लिश हम आपको पढ़ाएंगे, उसमें आपको ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसमें निगेटिव मार्किंग भी है। देखिए इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन इसमें निगेटिव मार्किंग है, समझ गए ना। और आपका जो आपका देखिए ये जो है क्वालिफाई मार्क्स है, इसमें आप क्वालिफाई कर जाइए थर्टी परसेंट ट्वेंटी परसेंट जो भी आपका कैटेगरी वाइज है उस वो नंबर ला के आप लोग क्वालिफाई कर जाइएगा। लेकिन जनरल अवेयरनेस और जनरल इंग्लिश में आपको जो कट ऑफ बनेगा ना यहाँ से बनेगा और इसमें निगेटिव मार्किंग भी है, समझ गए होंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं और आपको एक बार सिलेबस बता दें। देखिए जनरल अवेयरनेस में आपका सिलेबस देख लीजिए, यहाँ पे क्या है, हिस्ट्री है, जियोग्राफी है, आर्ट एंड कल्चर है, सिविक्स या पॉलिटी बोलिए और इकोनॉमिक्स है। उसके बाद आपको बता दें जनरल साइंस और इन्वायरमेंटल स्टडी जो है टेंथ स्टैंडर्ड, जो टेंथ में आप पढ़े होंगे यहाँ पे आपको पढ़ना है, तो समझ गए होंगे। और जितना भी क्लास है आपको आर्ट एंड कल्चर हो, स्टैटिक जीके का हो या करेंट अफेयर हो, सब हम आपके लिए रेगुलर क्लास अब आज से शुरू हो गया है। स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है <coughs> सॉरी फर्स्ट क्वेश्चन आज का है 1751 ईस्वी में ई सीज ऑफ अर्काट, जिसे क्या बोलते हैं, अर्काट की युद्ध घेराबंदी कहते हैं, में कौन विजयी हुआ था। देखिए पहले तो आपको थोड़ा सा बता दें, इसका आंसर जो होगा ना ऑप्शन ए आंसर होगा, ठीक है। आप कहिएगा यस सर ऑप्शन ए अंग्रेज जीत गया था, लेकिन ये क्या है अर्काट कहाँ, मतलब अर्काट कौन सा नग, मतलब शहर में अभी वर्तमान में है। देखिए अर्काट जो है ना कहाँ पे है? कर्नाटका में है। कहाँ पे? कर्नाटका में। कर्नाटका में एक नगर का नाम है क्या? अर्काट। उसके बाद आपको बता दें जो अर्काट है ना, वहाँ का जो नवाब थे, और क्या नाम था उनका? अनवर, अनवरुद्दीन नाम था। उन्होंने अर्काट को राजधानी बनाया था 1743 ईस्वी में, मतलब 1743 ईस्वी में, याद रखिएगा 1743 में राजधानी बनाया था। तो इतना समझना है। तो क्या होता है, जब जो नवाब था अनवरुद्दीन, अनवरुद्दीन का जब मृत्यु हो जाता है तो उसके बाद उनका जो पुत्र होता है, उनका पुत्र कौन है? पुत्र जो है मोहम्मद अली है, जो मतलब शास मतलब नवाब बनता है। लेकिन क्या होता है, अंग्रेज जो है उस पर मतलब वो चाहते हैं कि अर्काट को अपने, अपने में मिला ले, समझ गए होंगे। तो क्या होता है कि जो वहाँ का जो एक चंदा साहब नाम का एक व्यक्ति होते हैं, वो क्या करते हैं, उनका जो ए, मतलब पुत्र मोहम्मद अली था नवाब का, उनकी सहायता करता है। तो याद रखना है। उसके बाद क्या होता है, कुछ युद्ध होता है। उसके बाद अर्काट की, अर्काट में क्या करते हैं, घेराबंदी करता है और क्या करते हैं, चंदा साहब को पकड़ लेते हैं और कुछ दिन बाद उनकी मृत्यु हो जाती है और अंग्रेज जो है विजयी हो जाता है। समझ गए ना। तो इतना आपको जानना जरूरी है। थोड़ा सा और हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपको पता है, इसमें जो सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी में अर्काट की युद्ध घेराबंदी होता है, उसमें अंग्रेज विजयी होता है। उसके बाद जो सत्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में अनवरुद्दीन जो है राजधानी बनाता है किसको, अर्काट में। और अर्काट कहाँ, एक नगर है कर्नाटक में। उसके बाद दूसरा कर्नाटक युद्ध क्या हो, कब हुआ है, क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। दूसरा कर्नाटक युद्ध कब हुआ था, सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन ईस्वी के बीच दूसरा कर्नाटक युद्ध हुआ था। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है आम्बूर का लड़ाई, आम्बूर का जो लड़ाई हुआ था आपका कब हुआ था, तो सत्रह सौ उनचास ईस्वी में अनवरुद्दीन की पराजय और हत्या के बाद चंदा साहिब के नियंत्रण में चला गया था। आपको पहले भी अभी बता दिए हैं। उसके बाद क्या होता है, देखिए चंदा साहिब ने फ्रांसीसियों की मदद से चित्र क्या है त्रिचनापल्ली का घेरा डाला, जहां अनवरुद्दीन के पुत्र मोहम्मद अली ने शरण ली थी। उसके बाद एक और क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है नेक्स्ट क्वेश्चन में, वेदरा का युद्ध। देखिए वेदरा का युद्ध एक होता है वांडीवास का युद्ध। तो वेदरा का युद्ध सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में हुआ था, अंग्रेजों और डचों के बीच में हुआ था, जिसमें अंग्रेज विजयी हो जाता है। और वांडीवास का जो युद्ध हुआ था सत्रह सौ साठ ईस्वी में हुआ था, किसके किसके बीच, फ्रांसीसी और अंग्रेज के बीच में, जिसमें अंग्रेज जीत जाते हैं और फ्रांसीसी का यहाँ से जो भारत में फ्रांसीसी का पतन हो जाता है। ये याद रखिएगा। तो समझ गए होंगे वेदरा का युद्ध और वांडीवास का युद्ध याद रखिएगा। उसके बाद फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की जो स्थापना हुआ था सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में किया था, और फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी। उसके बाद 1505 ईस्वी में फ्रांसिस्को द अल्मीदा भारत में प्रथम पुर्तगाली गवर्नर बनकर आया था। देखिए आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, प्रथम जो भारत में प्रथम पुर्तगाली गवर्नर था वो कौन था, तो फ्रांसि-, फ्रांसिस्को द अल्मीदा था, 1505 ईस्वी में हुआ था। और पुर्तगाल कब आया था, पुर्तगाली जो वास्को दा गामा आया था चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, कहाँ पे आया था, तो कालीकट बंदरगाह पे आया था। तो ये याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन वीवीआई क्वेश्चन है, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं होगा। क्वेश्चन है फिल इन the blanks है, तब होती है जब विटामिन डी की कमी के कारण बच्चे की बढ़ती हड्डियाँ विकसित नहीं हो पाती है। तो जब चारों ऑप्शन देखिएगा ना, option A, option B, option C, option D, तो इसमें से आपका ऑप्शन ए जो है ना, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। सूखा रोग क्या होता है? सूखा रोग हो जाता है विटामिन डी की कमी से। तो इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए सूखा रोग तब होती है जब विटामिन डी के कारण बच्चे की बढ़ती हड्डियां विकसित नहीं हो पाती है। विटामिन डी के अभाव में रिकेट्स रोग भी होता है, आप लोग जानते होंगे, बहुत सारे एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। उसके बाद देखिए विटामिन डी थ्री को कोली कैल्सीफेरॉल कहते हैं, जिसके अभाव में ऑस्टियोपोरोसिस रोग हो जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस रोग क्या होता है? देखिए ऑस्टियोपोरोसिस रोग है, इसमें अस्थियों में विकृतियां हो जाती है, मतलब थोड़ा जो हड्डी है मुड़ जाती है और टूटने की संभावना हो जाती है, ये याद रखिएगा। उसके बाद वयस्कों में भी विटामिन डी की कमी से हड्डियां क्षीण और लचीली हो जाती है, इस दशा को ही ऑस्ट्रेलियो ऑस्ट्रेलियोमैलेशिया कहा जाता है, तो ये याद रखना है। उसके बाद आपको बता दें, देखिए क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है विटामिन डी। देखिए विटामिन से क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K, ये याद रख के जाना है। देखिए क्या है विटामिन डी। विटामिन डी जो है आहार नाल में भोजन से फास्फोरस तथा कैल्शियम के अवशोषण और अस्थि निर्माण के लिए आवश्यक होता है, ये याद रखिएगा। उसके बाद बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, पूछे गए हैं और आपसे भी पूछे जाएंगे। विटामिन ए, विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो विटामिन ए की कमी से आपको रतौंधी हो जाती है, जिसमें आपको रात में दिखाई नहीं दे पाती है। उसके बाद विटामिन सी की कमी से कौन सा बीमारी होता है? तो स्कर्वी रोग हो जाता है। और विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, आप लोग समझते होंगे। उसके बाद बता दें विटामिन बी एंड सी, याद रखिएगा विटामिन बी एंड सी जो है जल में घुलनशील होता है, और विटामिन देखिए यहाँ जल में लिख दिए, और विटामिन ए डी और के है ना, वो वसा में घुलनशील होता है। ये सब एक पेज, एक पेन डाउन करते चलिए, मतलब एक पेज रखिए, एक कॉपी, एक पेन रखिए, पेज पेन पे मतलब क्या कीजिए, थोड़ा वर्क भी कीजिए आप लोग, ये लिखते चलिए, एक बार रिवीजन के तौर पर एग्जाम से पहले देख लीजिएगा, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो 22 का ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो गया, समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चेराव नृत्य किस राज्य का एक पारंपरिक लोक नृत्य है? देखिए हर एक शिफ्ट में एसएससी जो एमटीएस एग्जाम आप दीजिएगा, हवलदार का एग्जाम दीजिएगा, हर एक शिफ्ट में एक लोक नृत्य आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो लोक नृत्य पर जो सेपरेट क्वेश्चन भी आपको हम एक वीडियो ला देंगे, जिसमें जो लेटेस्ट एग्जाम में पूछा गया है आप वहां से तैयारी कर सकते हैं। तो क्वेश्चन था, चेराव नृत्य किस राज्य का एक पारंपरिक लोक नृत्य है, मतलब एक पारंपरिक नृत्य, नृत्य है, तो किस स्टेट का है? तो मिजोरम। मिजोरम ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देख लेते हैं देखिए चिराव नृत्य को बांस नृत्य भी कहा जाता है क्योंकि नृत्य करते समय बांस का यूज किया जाता है, इसलिए चिराव नृत्य को क्या कहा जाता है? बांस नृत्य कहा जाता है, याद रखिएगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा और लोक नृत्य बता देते हैं। देखिए असम, असम राज्य से लोक नृत्य बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और आपको बताते हैं पूर्वोत्तर स्टेट, पूर्वोत्तर स्टेट से आपको देख के ही जाना है, वन्य जीव अभयारण्य हो या नेशनल पार्क हो, क्वेश्चन वहाँ से पूछे जाते हैं। तो क्या है असम, असम में क्या क्या है? कानोई है, बागुरुम्बा है, होबजा नाई है। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश में क्या है? पोनुंग है, पोपिर है, पासी है, बाडोसाम, सब क्या है? लोक नृत्य है। एक बार देख लीजिएगा, पेन डाउन कर लीजिएगा, एग्जाम में आएगा आप सही कर लीजिएगा। उसके बाद सिक्किम देखते हैं। सिक्किम, सिक्किम में क्या है? सिंधी छाम, छाम है, मारुनी नाथ है। उसके बाद नागालैंड आता है, नागालैंड से क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या क्या है? रिंगमा है, बोस नृत्य है, आलू याटू है। मध्य प्रदेश में जवारा लोक नृत्य है, मंच है, आरा खारा लोक नृत्य कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। उसके बाद यूपी से पूछा जाता है छपेली और नौटंकी, छपेली और नौटंकी जो लोक नृत्य है आपका यूपी में है, ये याद रखिएगा। उसके बाद गोवा से देखिए, गोवा से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सिगमो हो गया, जगोर हो गया, उसके बाद घोरे मोदनी हो गया, सब कहाँ पे है? तो गोवा में है, याद रखिएगा। और कमेंट में लिखिए जो गोवा है किस नदी के किनारे बसा हुआ है। तो चलिए आपको बता देते हैं, मांडवी नदी के किनारे बसा है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन 24 क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन यहाँ से दिखने को मिल जाता है, ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन किस वर्ष में किया था? तो बताइए, ये क्वेश्चन आप लोग सब जानते होंगे, कब किया था? 1905 में किया था। तो क्या क्वेश्चन इस तरह आएंगे? यस, क्वेश्चन इस तरह भी आएंगे और क्वेश्चन किस तरह आपसे पूछे जाएंगे सब आपको हम अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो बता दें, देखिए पहले तो ये समझ लीजिए लॉर्ड कर्जन, लॉर्ड कर्जन कौन था? तो भारत के जो 1905 ईस्वी में तत्कालीन वायसराय था, ये याद रखिएगा। क्योंकि देखिए जो वायसराय बना था 1858 में बना था, 1 नवंबर 1858 को वायसराय बनाया गया था। और फर्स्ट वायसराय कौन था? भारत के जो प्रथम वायसराय था वो क्या नाम था उनका? उसका नाम था आपका लॉर्ड कैनिंग था, ये याद रखना है। उसके बाद 1905 में लॉर्ड कर्जन था। लॉर्ड कर्जन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए बंगाल विभाजन द्वारा लॉर्ड कर्जन कांग्रेस एवं स्वतंत्रता आंदोलन को दुर्बल बनाने के लिए और मुस्लिम संप्रदाय, संपर, संप्रदायवाद को उभारने के लिए बंगाल का विभाजन करना चाहता था और बंगाल का विभाजन कर भी दिया, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है, क्यों किया गया था। उसके बाद बंगाल विभाजन की जो घोषणा किया गया था, आपको याद रखना है, डेट आपको याद रखना है, डेट एग्जाम में पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। बंगाल विभाजन की घोषणा कब की गई थी? तो 19 जुलाई 1905 ईस्वी को की गई थी, याद रखना है। उसके बाद क्वेश्चन पूछ देगा, बंगाल विभाजन के विरोध में जो स्वदेशी आंदोलन हुआ था उसका जो घोषणा किया गया था कब किया गया था? तो 7 अगस्त 1905 ईस्वी को। देखिए कलकत्ता के टा, टाउन हॉल में संपन्न एक बैठक में बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई थी। कब की गई थी? देखिए बंगाल विभाजन की जो घोषणा की गई थी उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को। उसके बाद स्वदेशी आंदोलन की जो घोषणा की गई थी कलकत्ता में सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच को की गई थी। उसके बाद थोड़ा सा और देख लेते हैं। उसके बाद क्या होता है, बंगाल को दो प्रांतों में फिर बांट दिया जाता है, पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल। उसके बाद क्या होता है, पूर्वी बंगाल का जो मुख्यालय होता है ढाका में बनाया गया और लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था, सर एंड्रयूज फ्रेजर को बनाया गया। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। उसके बाद क्या होता है, शोक दिवस। देखिए बंगाल में शोक दिवस मनाया गया, पूरे बंगाल में आपको शोक दिवस मनाया गया। तो बोलिए कब मनाया गया, डेट पूछा जाता है, यस सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को पूरे बंगाल में शोक दिवस मनाया गया। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। उसके बाद क्या होता है, कांग्रेस ने 1905 में बनारस अधिवेशन में स्वदेशी का प्रस्ताव लाया गया था, ये याद रखिएगा। उसके बाद क्या होता है, स्वदेशी आंदोलन में क्या क्या कहा गया, वंदे मातरम, विभाजन नहीं चाहिए एवं बंगाल एक है, उनका इसका नारा भी दिया गया। तो एक क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, समझ गए होंगे। तो देखिए 24 का भी बता दिए, 24 का ऑप्शन जो है ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। तो देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन जो है इसी तरह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको इतना जानकारी रहना चाहिए। एक क्वेश्चन में आपको बताया ना, दस क्वेश्चन बता रहे हैं, लेकिन दस क्वेश्चन में आपको कितना क्वेश्चन बता देंगे, आप लोग जब शुरू शुरू से लेकर लास्ट तक पढ़ लीजिएगा ना, आपको खुद समझ आ जाएगा। तो कितना आपको यहाँ पे जानकारी दिया जाता है। इसलिए बोल रहे हैं study with crazy Guru channel पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और क्लास को शेयर कीजिए, स्टूडेंट को थोड़ा जुड़िए तो पढ़ाने में भी एक मोटिवेटर मोटिवेशन बने रहे और क्लास जो है जनरल इंग्लिश हो या जीके जीएस हो, रेगुलर क्लास आते रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन 25 क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है, बताइए। ये क्वेश्चन तो बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं और आप लोग जानते होंगे। स्टेपिज, स्टेपिज जो है मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है, तो 25 का ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। तो थोड़ा इसके बारे में देख लेते हैं, इसके बारे में क्या है। देखिए मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो होती है स्टेपिज होती है। स्टेपिज कहाँ होती है, देखिए स्टेपिज जो होती है मानव शरीर के कान की हड्डी होती है। इसमें मेलियस होती है, इनकस और स्टेपिज नामक अस्थि पाई जाती है। किसमें, कान में। तो ये भी याद रखिएगा, कान का आपका हड्डी जो पूछ देगा तो क्या क्या है, मेलियस है, इनकस है और स्टेपिज, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए जांघ की हड्डी फीमर शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है। क्वेश्चन पूछ देगा शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है, तो जांघ की हड्डी फीमर जो होती है शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ सक, पूछ सकता है टेंडन क्या होता है, तो टेंडन क्या है, मांसपेशी एवं हड्डी जो अस्थि के जोड़ को क्या कहा जाता है, टेंडन कहा जाता है, और अस्थि से अस्थि के जोड़ को लिगामेंट्स कहा जाता है। तो ये याद करके जाइएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उसके बाद देखिए अस्थियों में ओसिन प्रोटीन पाई जाती है। अस्थि में अस्थि में मुख्यतः कैल्शियम एवं मैग्नीशियम सल्फेट, फॉस्फेट और कार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन जो है ना, क्वेश्चन इस तरह पूछे जाते हैं। और क्वेश्चन और पूछ सकता है, मनुष्य में जो बारह जोड़ी पसलियाँ पाई जाती है, ये याद रखिएगा। कितने जोड़ी पसलियाँ पाई जाती है? तो बारह जोड़ी पसलियाँ जो मनुष्य में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपसे पुस्तक से भी पूछा जाता है। तो 26 का क्वेश्चन था, सेम पुस्तक के लेखक कौन है, बताइए। क्वेश्चन भी भी आई है, एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। सेम पुस्तक, सेम सेम मतलब देखिए स same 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 means Salman Rushdie, Salman Rushdie के द्वारा लिखा गया एक पुस्तक है। तो इसके बारे में देख लेते हैं। तो सलमान रुश्दी के द्वारा लिखा गया है सेम पुस्तक। और भी जो महत्वपूर्ण पुस्तक है जो आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है the jungle book, Rudyard Kipling. देखिए एक क्वेश्चन भी भी आई है। और जो राजस्थान वाले स्टूडेंट है ये बताइए, जो मोगली, मोगली के बारे में जानते हैं, जंगल मतलब जंगल बुक में जो आपको किरदार दिया गया है मोगली, तो कौन सा जो वहाँ का जो आपका क्या बोलते हैं दुर्ग है राजस्थान का, वहाँ पे मोगली का चित्र है। तो आप लोग कमेंट में लिख दीजिएगा, बहुत सारे स्टूडेंट को यदि पता नहीं होगा तो वो जान जाएंगे, समझ गए होंगे। तो द जंगल बुक किनके द्वारा लिखा गया है? रुडयार्ड किपलिंग के द्वारा। उसके बाद देखिए a tale of of two cities किसके द्वारा लिखा गया है? तो चार्ल्स डिकेंस के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद देखिए love story, love story, love story ये क्वेश्चन पूछा जाता है, एरिक सेगल के द्वारा लिखा गया है, आप लोग जानते होंगे, क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। उसके बाद देखिए the terrible horrible very bad good news किसके द्वारा लिखा गया है? तो मेघना पंत, पंत के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट बुक पूछ देगा क्या है? Agriculture acts, agriculture acts of 2020 किसके द्वारा लिखा गया है? ए के राजन के द्वारा लिखा गया है। और एक क्वेश्चन पूछ देगा advantage India the story of Indian tennis किसके द्वारा लिखा गया है? अनिंदा दत्ता के द्वारा लिखा गया है। तो एक क्वेश्चन भी भी आई है, जितना भी क्वेश्चन बता दिए हैं सब भी भी आई है, एक बार देख लीजिएगा, आप सही करके आइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 27 क्वेश्चन है, भारत में संविधान का कौन सा भाग नागरिकों के कर्तव्यों से संबंधित है? तो आप लोग जानते होंगे ये क्वेश्चन जो है ना वीवीआई क्वेश्चन है, फंडामेंटल ड्यूटीज मतलब नागरिकों को जो कर, जो मौलिक कर्तव्य है, फंडामेंटल ड्यूटी है, जो पार्ट है, पार्ट मतलब भाग बोलिए, फोर ए से संबंधित है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए जो भारत, भारतीय संविधान में जो मूल कर्तव्य है कहाँ से लिए गए हैं, ऐसा क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा तो रसिया से लिया गया है, पूर्व सोवियत संघ रसिया से लिया गया है, रसिया के संविधान से लिया गया है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन पूछेगा जो ए, मतलब बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा जो इसे जोड़ा गया था, कौन सी समिति के अनुशंसा पर जोड़ा गया था? तो देखिए सरदार स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुति के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा जोड़ा गया है, ये याद रखिएगा। उसके बाद वर्तमान में जो आर्टिकल है, अनुच्छेद है 51 ए या क बोलिए के तहत मौलिक कर्तव्यों की कुल संख्या कितना है, 11 है। और इलेवनवा जो मौलिक कर्तव्य है, फंडामेंटल ड्यूटीज है, 86वां संविधान संशोधन 2002 के द्वारा जोड़ा गया है। इसमें क्या बोला गया है, 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं उन्हें मतलब मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा दिया जाना चाहिए। ये याद रखिएगा, बहुत सारे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन जो है वीवीआई है। उसके बाद देखिए भाग टू में, देखिए भाग टू में नागरिकता से संबंधित है और आर्टिकल पाँच से इलेवन तक है। उसके बाद भाग थ्री, भाग थ्री में फंडामेंटल राइट्स है, मतलब मौलिक कर्तव्य, मौलिक अधिकार है और जो आर्टिकल है आर्टिकल ट्वेल्व से थर्टी फाइव है, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और भाग दस में क्या है, भाग दस के जो आर्टिकल है टू फोर्टी फोर में अनुच्छेद और अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र के संबंध में उपबंध, मतलब इसमें बारे में अध्ययन मतलब बताया गया है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 28 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या अस्थि मज्जा द्वारा बनाई गई रक्त कोशिका का एक प्रकार नहीं है? क्वेश्चन है निम्नलिखित में से क्या, मतलब जो ऑप्शन दिया हुआ है उसमें से अस्थि मज्जा द्वारा बनाई गई रक्त कोशिका का एक प्रकार नहीं है। तो कौन एक प्रकार प्रकार नहीं है? तो अस्थियो शोषक, मतलब ऑप्शन सी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ गए? तो थोड़ा इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए अस्थि शोषक जो है अस्थि मज्जा द्वारा बनाई गई रक्त कोशिकाओं का एक प्रकार नहीं है। अस्थि मज्जा शरीर की अस्थियों के बीच का वह मुलायम और स्पंजी भाग है जहां रक्त का उत्पादन होता है। तो अस्थि मज्जा के बारे में समझ गए कहाँ होता है, यहाँ पे क्या होता है, अस्थि मज्जा में रक्त का उत्पादन होता है, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए अस्थि मज्जा जो है रक्त कोशिकाओं का उत्पादन करने वाली स्टेम कोशिकाओं से भरी होती है, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, लाल रक्त कण, देखिए जिसे क्या बोलते हैं, आरबीसी बोलते हैं। आरबीसी का जो निर्माण अस्थि मज्जा में होता है, protein, iron, vitamin B twelve और फोलिक अम्ल आरबीसी के निर्माण में सहायक होते हैं। तो ये याद रखिएगा। क्या क्या बता दिए एक बार पढ़ लीजिएगा, क्वेश्चन जो है यहाँ से पूछे जाते हैं। उसके बाद देखिए डब्ल्यूबीसी मतलब श्वेत रक्त कणिका का निर्माण अस्थि मज्जा, लिम्फ नोड और कभी-कभी यकृत एवं प्लीहा में भी होता है, ये याद रखिएगा। समझ गए? क्वेश्चन जो है यहाँ से आरबीसी और डब्ल्यूबीसी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद देखिए रक्त बिंबाणु जो है केवल मनुष्य एवं अन्य स्तनधारियों के रक्त में पाया जाता है। जो स्तनधारी होते हैं या मनुष्य है उनमें रक्त बिंबाणु पाए जाते हैं, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए प्लेटलेट्स, देखिए प्लेटलेट्स की कमी से कौन सी मतलब बीमारी होती है, तो जिसे क्या बोलते हैं, डेंगू बोलते हैं। डेंगू में क्या होता है, जो मानव शरीर में जो प्लेटलेट्स होते हैं वो कमी हो जाती है, समझ गए ना। तो ये क्वेश्चन जो है था ट्वेंटी एट का ऑप्शन सी।
करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जियोग्राफी का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी अक्षांश रेखाएं मकर मकर रेखा को प्रदर्शित करती है? तो कौन सी अक्षांश रेखा मकर रेखा को प्रदर्शित करती है? तो देखिए ट्वेंटी थ्री पूर्णांक वन बाई टू मतलब साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा जो है मकर रेखा को प्रदर्शित करती है। तो ये समझ आइएगा, क्वेश्चन जो है ना क्वेश्चन भी भी आई है, तो इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण अक्षांश रेखाएं जो है मकर रेखा को प्रदर्शित करती है। यह रेखा दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, याद रखिएगा। विषुवत रेखा से साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण की कोणीय दूरी मकर रेखा या वृत्त भी बोलते हैं, मकर वृत्त या मकर रेखा भी कहते हैं, को प्रदर्शित करते हैं, लेकिन आप लोग मकर वृत्त बोलिएगा। यह दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका तथा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से होकर गुजरती है, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए कर्क रेखा पूछेगा, कर्क रेखा भारत के कितने राज्य से गुजरती है, ये नंबर ऑफ स्टेट लिख दीजिएगा और स्टेट का नाम भी आप लिख दीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, वो कमेंट में लिख दीजिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट को यदि पता नहीं होगा तो वो क्या हो जाएंगे, उनको पता हो जाएगा, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बता देंगे। देखिए कर्क रेखा जो है उत्तरी गोलार्ध में विषुवत रेखा से साढ़े तेईस डिग्री उत्तर कोणीय दूरी पर स्थित है, ये याद रखिएगा। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी को क्या बोला जाता है, जोन बोला जाता है, जिसे हिंदी में कटिबंध भी कहते हैं, ये याद रखिएगा, समझ गए होंगे। उसके बाद देखिए 90 डिग्री अक्षांश रेखा को छोड़कर प्रत्येक अक्षांश रेखा एक संपूर्ण वृत्त होती है, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन जो है आपको निम्नलिखित में से कौन सा जो कथन है सत्य है, सत्य नहीं है, ऐसा क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आपको वेल प्रिपेयर होकर जाना है, क्योंकि अप्रैल में SSC MTS Hawaldar का पेपर है और लगातार हम वीडियो लाएंगे। एसएससी जनरल, एसएससी मतलब में जो क्वेश्चन पूछा जाता है जनरल इंग्लिश हो गया या आपको जीके जीएस हो, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से आपको क्वेश्चन जो है वीवीआई क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन यहाँ से बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं और करंट अफेयर भी आपका हम क्लास लाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस खगोलीय पिंड का सैरन नामक एक प्राकृतिक उपग्रह है? मतलब क्वेश्चन पूछ रहा है सैरन क्या है, सैरन, सैरन जो उपग्रह है किसका है, तो किसका उपग्रह है, प्लूटो। प्लूटो का एक उपग्रह है सैरन कहा जाता है, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए प्लूटो खगोलीय पिंड का सैरन नामक एक प्राकृतिक उपग्रह है, किसके पास, प्लूटो के पास। प्लूटो की खोज 1930 में किसके द्वारा किया गया था, तो क्लाइड टॉमबैक के द्वारा किया गया था, ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चन भी भी आई है। उसके बाद क्वेश्चन बता दें 2006 में पहले तक, 2006 से पहले तक इसे सौर मंडल का नौवां एवं सबसे छोटा ग्रह माना जाता था, लेकिन 2006 के बाद अभी वर्तमान में सौर जो ग्रह में आठ ही उपग्रह है, आठ मतलब ग्रह है, ये समझ लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो है ना यहाँ से पूछे जाते हैं।
उसके बाद वर्तमान में सेरेस, प्लूटो, एरिस, होमियो, उसके बाद क्या है मेक, ए, मे, मेक मेक आदि जो है बौना ग्रह माना जाता है, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद क्वेश्चन पूछ देगा मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, मंगल ग्रह के दो उपग्रह है, क्या क्या नाम है? फोबोस और डिमोस। फोबोस और डिमोस जो दो उपग्रह है मंगल ग्रह का है, ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ये याद रखिएगा। उसके बाद जो डिमोस है जो सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह है, सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन है? डिमोस, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। उसके बाद देखिए शनि ग्रह का सबसे पहले खोजा गया उपग्रह क्या है? टाइटन है, ये याद रखिएगा। उसके बाद थोड़ा सा और हम बता दें, देखिए सूर्य है, है ना, सूर्य, सूर्य के बाद क्या है? सूर्य के बाद बुध है, बुध के बाद शुक्र है, ठीक है, सॉरी एक बार देख लीजिएगा क्या क्या है। देखिए देखिए यहाँ पे क्या है आपको जो सूर्य है, सूर्य के बाद शुक्र है, शुक्र के बाद आपका बुध है, बुध के बाद पृथ्वी है, पृथ्वी के बाद मंगल है, ठीक है, मंगल के बाद क्या है एक क्षुद्र ग्रह की पट्टी है, उसके बाद आपका बृहस्पति है, शनि है, अरुण है, वरुण है। क्वेश्चन जो है क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन जो है यहीं पे था, यदि कोई क्वेश्चन थोड़ा मतलब आपको लगे से डाउट है तो क्वेश्चन क्या करना है आप लोग कमेंट में लिख दीजिएगा, आपको हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करवा देंगे, समझ गए ना। तो क्या करना है, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और क्लास को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि इससे स्टूडेंट जुड़ेंगे तो आपको जनरल इंग्लिश हो या जी के जी एस हो, क्वेश्चन जो है आपको हम पूरा रिवीजन जब तक एग्जाम नहीं है, एग्जाम आएगा तब तक हम डिस्कस करवा देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.